हलो हाई कैसे सब मैं हूँ आतिया वेलकम बेक टो मैं चैनल और अभी क्या है कि एहमदाबाद में भी ठंड होने लग गई है यसी लिए जैकेट पहन के चलो स्टार्ट करते हैं आज अगेन मैंने एक प्रोड़क्त मंगाया है जो मुझे बहुत अच्छा लगा तो मुझे रिचीव हुआ है तो मैंने इसको एक बर खोल के देख लिया है बट ट्राइ नहीं किया है ओनेस्ट रिव्यू मैं देती हूँ आपको कि मुझे कैसा लगा यह क्या मंगाया है कुछ आइडिया हो गया नहीं हो गया दोनों प्लेइन भी रहे हैं कि मैंने बहुत काम की चीज मंगाया है यह है क्रोफटो बोल सकते हैं हम क्योंकि अगर कोई जो मेरी तरह बाहर रहता है उसको पता होगा कि जब भी घर जाओ तो हर साड़ी के ब्लाउज नहीं होते तो साड़ी वेर करने के लिए हमें एक ही गोल्डन या सिल्वर ब्लाउज का वह जो फैशन है वह पह से क्रोफटो पगरा रखती है और साड़ीक साथ वेर कर लेती हूँ तो अभी मैंने अगेन यह दो कलर मंगाया है जो मुझे चीह था एक है यह परपल टाइप परपल डार्क परपल एक है यह ब्लैक और यह ब्लैक वाला मैंने खोल के देखा था क्या क्लस पॉइंट है क्य क्या माइना से दोनों शेयर करते है यह जो यह थाड़ वाली पिक दिख लिए ना यहां से थाड़ वाली यह इस टाइप का है यह कुछ इस टाइप का रिसीव हुए मुझे ब्लाउस की लेंड से थोड़ा ज्यादा है लेकिन मैंने क्या सोचा है आजकल वह पहनता है थोड़ा टक करके इस टाइप का मैं इसको वियर करूंगी एक साड़ी के साथ मेरे पास एक साड़ी है जिसके साथ ही बहुत अच्छा जाने वाला है स्लीव का मुझे में इशू था जादा बड़ी ना हो और स्लीव बिलकुल परफेक्ट है चोटी है और सबसे में मैंने यह ट्राइ नहीं किया तो फिटिंग का मैं नहीं बोल पाऊंगी बट स्टफ आप देख रहे हैं ना बहुत मोटा वाला कप्रा इन्होंने ब्लैक दिय नेक पीछे से छोटा ही है आगे का नेक मीडियम है अगर किसी को हो कि ज्यादा बड़ा करना है तो वह हां से कटिंग कराके उसको क्या कराते उसको ऑल्टर करालेगा अपना जो भी जिसको थोड़ा बड़ा चाहिए बट मुझे नहीं चाहिए क्योंकि अभी सर्दिया चोटा पहनता है तो जिसकी हाइट जादा है उसके हिसाब से परफेक्ट जाएगा मेरे हिसाब से थोड़ा बड़ा है बट मैं इसको टक करके साड़ी में जो आजकल उस तरीके से पहनूंगी अधरवाइस नहीं अच्छा लगा तो मेरे पास वो फैब्रिक चिपकाने वाल कि इसको ऐसे चिपका सकते हैं ना स्टिचिंग ना कुछ तो अभी मैंने यह वियर नहीं किया है बट मैं आया तो मैं इसका स्टफ देखके मैं शौक हो गई कि इतना सस्ता और इतना अच्छा क्वालिटी मैंने भी नहीं एक्सपेक्ट किया था क्यूंकि रिवियू इसके एक दो रिवियू अच्छे थे अधर रिवियू बिल्कुल भी अच्छे नहीं थे तो इसकी वाज़े से मुझे लगा लेकिन मुझे मंगाना चाहिए इसकी लेंट इतनी है पहनने के लगाने से और पहनने में थोड़ा फर्क होता है यह मुझी यहां तक है पहनोंगी तो ठीक आए नहीं आएगा तो मैं इसको जो मैंने बोला है वो इससे चिपका दूंगी इधर अगर किसी को टेंपरेरी ब्लाउस चीए तो बाद में इसको क्रॉप टॉप की तरह यह उसकर सकते है तो आप इसके लिए बे जिजग जा सकते हैं और यह मुझे पढ़ा है तो करते है करन में इसके साथ एक और स्टफ और उसम है ऑसम वाला स्टफ है म warfare मैंने अभी एक फ्हुलाई दूसरा फोलते है अभी वाला मैंने खोलके से नहीं सब्सक्त defence ताहिए ताह यह परपल लगा यह थोड़ा सा पतला कपड़ा है दोनों में compare करें तो black वाले और इसमें यह 100 है तो यह 70 है यह वाला बहुत मौटा कपड़ा है यह बहुत बहुत है यह वाला कपड़ा soft बहुत है बहुत सॉफ्ट है और क्रॉप टॉप के हिसाफ से इसको भी यूज करना मेरे लिए तो सही होगा मेरे पास इस कलर का कुछ है तो साड़ी है तो मैं उसके साथ इसको वेर करने वाले और अगर किसी को चाहिए तो आप उनलाइन पर्चेस कर सकते हैं मैंने फ्लिप कार्ड से मंगाया यह कोई प्रोमोशनल नहीं है अपनी लिए कपड़े जो मंगाती हूं में शेयर करती हूं यह ब्लाउस कैसा लगा आप बताईएगा अच्छा लगे तो मंगाईएगा नहीं अच्छा लगे तो आप द सजाएगा इस वीडियो कैसा लगा जरूर बताईएगा अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अभी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाबाई तब तक के लिए बाबाई